आज का मेरा टॉपिक है गुड़हल का प्लांट। फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं गुड़हल के पौधे की कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने वाली हूँ और ये भी बताऊंगी कि इसके पौधे पर फूल क्यों नहीं आते, इसे कौन सी खाद कब देनी चाहिए और इस पर कौन-कौन सी प्रॉब्लम आती है, कौन से पेस्ट का अटैक इसके ऊपर होता है और इसका सोल्यूशन क्या है। और फ्रेंड्स, मैं अपनी इस वीडियो में दो तरह की खाद बताऊंगी, एक तो मार्केट की और एक घरेलू फ्री की खाद जो मैं अक्सर यूज करती हूँ। मैं आपको बताऊंगी कि कैसे बिना खर्च किए भी आप गुड़हल के पौधे पर ढेरों फूल पा सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। नमस्कार, मैं हूं आपकी गार्डनर दोस्त Nilata, gardening with art channel में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, गुड़हल के पौधे पर ढेरों फूल पाने के लिए हमें करनी होगी इसकी कुछ खास देखभाल, क्योंकि ये खाते पीते घर का पौधा है। यूं कह लीजिए कि ये हाई फीडर प्लांट है, क्योंकि ये हमें रोज़ के ढेरों फूल एक ही पौधे पर देता है। तो हमें इसे फूल खिलाने के लिए बहुत सी हैवी डाइट भी देनी चाहिए। अगर हम इसे अच्छी डाइट नहीं देते तो ये पौधा फूल भी नहीं खिलाता। तो सबसे बा-, पहले बात करेंगे इसकी सॉइल मिक्सचर की। तो फ्रेंड्स, इसकी सॉइल मिक्सचर आप वे-, वेल्ड्रन बनाएं। इसमें one third garden soil, one third river sand और वन थर्ड ही आप कोई भी कंपोस्ट ले सकते हो, गोबर की खाद ले सकते हो, किचन वेस्ट कंपोस्ट ले सकते हो या वर्मी कंपोस्ट ले सकते हो। तो इस मिट्टी में, इस सॉइल मिक्सचर में अगर आप पौधे को लगाते हो तो बहुत ही अच्छे फूल खिलेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपका पौधा लगा है ज़मीन में तो तब तो इसकी कोई बात नहीं है, जैसी भी मिट्टी में लगा है वो ठीक है। ऊपर से थोड़ी बहुत कटाई छटाई कर दें तो आपके पौधे पर फूल खिलने शुरू हो जाएंगे। अगर आपका पौधा गमले में लगा है तो आप इस मिक्सचर में लगाएं। और, अ, फ्रेंड्स, आपने इसमें, अ, बीस परसेंट वर्मी कंपोस्ट और बीस परसेंट काऊ डंग मन्योर मिक्स करना है, दस परसेंट सैंड और दस परसेंट नीम केक यानी कि मस्टर्ड, अ, केक आपने यूज करना है। और बोन मिल रो या रॉक फास्फेट भी आप इसमें यूज कर सकते हो, दो से तीन चम्मच के करीब। दस से पंद्रह दिनों में नई शाखाएं निकलनी आपके पौधे पर शुरू हो जाएंगी। तो आप इसे तीन सौ से चार सौ ग्राम जो है वर्मी कंपोस्ट डालें अगर आपके पौधे पर बिल्कुल भी फूल नहीं खिल रहे हैं। और दो चम्मच आप डालें इसमें बोन मील या, अ, जो मैं बता रही हूँ सुपर फास्फेट जो यानी कि स्टोन डस्ट डालें। अगर आपके पौधे पर बर्ड्स आई हुई हैं तो आपने लिक्विड फर्टिलाइज़र डालनी है, जो मैं आपको बता रही हूँ, जो मैं अक्सर डालती रहती हूँ। और फ्रेंड्स, अगर आपके पौधे पर mealybug का अटैक हो गया है तो वाइट वाइट सा सफ़ेद चिपचिपा कीड़ा दिखाई देता है तो आप आधा लीटर पानी में तीन से चार एम एल नीम ऑयल डालकर और थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालकर दो से तीन दिनों में इसके ऊपर छिड़काव करते रहें। छोटी छोटी प्रॉब्लम की आप केयर करें तो पौधे पर फूल आने शुरू हो जाएँगे। और फ्रेंड्स, अब आप इसमें लिक्विड फर्टिलाइज़र डालें जो मैं डालती रहती हूँ, मैं वही मैं आपको बताऊंगी। तो फ्रेंड्स, मैंने बनाना पील्स जो kelekchhilke होते हैं उनको ग्राइंडर में पीस कर तो एक बर्तन में इकट्ठा करके रख रखा है, फर्टिलाइज़र बना रखी है, वही लिक्विड फर्टिलाइज़र मैं आपको इसमें डालकर दिखाती हूँ। देखिए मेरे पौधे पर फूल कितने हैं, बहुत से फूल उगते हैं। मैं रोज़ के फूल इसमें से पिंच कर लेती हूँ पूजा में यूज करने के लिए, और अगले दिन फिर ये इतने ही फूल फूल मेरे पौधे पर जो है खिल जाते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं खाद की तरफ। फ्रेंड्स देखिए मैंने बकेट में दो से तीन गिलास पानी के ले लिए हैं। अब मैं इसमें फर्टिलाइज़र डालूंगी। देखिए मैंने घरेलू फर्टिलाइज़र बना रखी है, बनाना पील्स को जो है ग्राइंडर में पीस कर तो एक गिलास जो है ये मैं लिक्विड फर्टिलाइज़र का ये तीन चार गिलास सिंपल पानी के इसमें मैं डालूंगी। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं इसे दस दिन में एक बार जो है गुड़ाई करके मैं दो गिलास इस फर्टिलाइज़र के डाल देती हूँ। जब भी आप इस फर्टिलाइज़र को डालें, या तो सुबह का टाइम हो जाए हो, शाम का टाइम हो, दोपहर के टाइम आपने ये फर्टिलाइज़र नहीं डालनी तो ढेरों फूल आपके पौधे पर भी खिलेंगे, तो ढेरों कलियां आएंगी। देखिए कितने सुंदर फूल मेरे पौधे पर खिले हैं। तो वीडियो यूज़फुल लगी हो तो लाइक शेयर और कमेंट करें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, thank.